हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका bitcoin and cryptocurrency market update में और crypto प्राइस analysis में, ठीक है। तो आज हम Bitcoin का अपडेट लेंगे। ओके, मैं आपको कुछ लेवल्स फिर से दूंगा। लास्ट वीक का भी हमने क्या लेवल्स निकाला था वो हम फिर से देखेंगे, और थोड़ा मैं अभी इन ये जो अपडेट्स देता हूँ मार्केट के उसमें हम थोड़ा चेंज करेंगे। अभी मैं आपको मार्केट के साथ अल्ट कॉइन्स में आपको कैसे ट्रेड प्लान करना चाहिए इस पूरे वीक में वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो पूरा step by step video end तक देखना। सबसे पहली चीज़, लास्ट टाइम हमने ये तब हमने अगस्त फर्स्ट वीक में लिया था अपडेट, ओके। तब मार्क ये हमने लेवल निकाली थी ट्वेंटी एट सेवन हंड्रेड की लेवल निकाली थी। मार्केट एग्जैक्टली वहीं पे टच करके रिवर्स हुआ है, ठीक है। तो थोड़ा सा ऊपर की तरफ मार्केट मोमेंटम दिखा रहा है, लेकिन ओवरऑल आप एक चीज़ ऑब्जर्व करोगे तो ये बेसिकली अभी भी ये काइंड ऑफ फ्लैग पोल बना रहा है मार्केट, है ना। तो फ्लैग पोल के काइंड ऑफ ये इसको हम देख सकते हैं। <clears throat> तो मार्केट ने पहले डंप किया, अभी फ्लैग पोल बनाने की कगार पे, ठीक है। तो अभी एक मोमेंटम थोड़ा पकड़ रहा है मार्केट। थोड़ा एक प्रीवियस प्राइस एक्शन की बात करेंगे तो प्रीवियस हाई भी एक ब्रेक करने का प्रयास किया, लेकिन उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दिया है, ठीक है। तो अभी हमने ट्राई किया मार्केट ने, जो रेजिस्टेंस हमने निकाला था थर्टी थाउजेंड का, मार्केट ने हमारे सपोर्ट से सपोर्ट लिया ट्वेंटी एट सेवन हंड्रेड से, वहाँ रेजिस्टेंस थर्टी थाउजेंड पे जाके टच किया और अभी नीचे की तरफ फिर से रिजेक्ट हो गया, ओके। तो ट्वेंटी नाइन फाइव हंड्रेड के आसपास अभी उसकी वही लेवल के नीचे हम ट्रेड कर रहे हैं। ओवरऑल आप एक चीज़ ऑब्जर्व करो कि पूरा मार्केट Bitcoin जो मार्केट है उसका थोड़ा अभी एक छोटे रेंज में अटक गया है, ठीक है। तो अभी मोमेंटम बहुत कम है मार्केट में। वॉलेटिलिटी की अगर बात करेंगे तो बहुत कम है crypto की volatility at the point of time, ठीक है। कुछ कॉइन्स में, कुछ टोकन्स में मूवमेंट है, अभी मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगा वैसे। तो Bitcoin के लेवल्स की बात करेंगे तो फिलहाल मैं कुछ चेंजेस नहीं करूंगा इन लेवल्स में, ठीक है। आपको बस एक एक सलाह दूंगा कि अगर आपको लॉन्ग जाना है crypto में, Bitcoin में, तो इन केस अगर हम थर्टी थाउजेंड के ऊपर क्लोजिंग देते हैं तभी आप लॉन्ग का प्लान करो, ठीक है। नहीं तो फिर क्या होगा, मार्केट फिर उसी रेंज में अटक के रिजेक्शन होकर बड़ा डंप भी हो सकता है। और आपको पता है फ्लैग पोल एक बार डंप हो जाए, ये ट्रेंड लाइन डंप हो जाए तो फिर दिक्कत आ सकती है ना। तो नीचे की ट्रेंड लाइन आपको फॉलो करनी है। अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाती है तो डेफिनेटली Bitcoin twenty eight one hundred का अपना जो सपोर्ट लेवल है वहां पे आना ही आना है, ठीक है। तो अभी का प्लान इतना ही अपना कि अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाती है कहीं भी इन केस, तो हम यहाँ से ट्वेंटी एट वन हंड्रेड का सपोर्ट देखेंगे। फिर देखते हैं Bitcoin उसके बाद क्या करता है। तो ट्वेंटी एट वन हंड्रेड जैसे मैंने लास्ट टाइम आपको ये हॉरिजॉन्टल सपोर्ट पे बताया था, वैसे Bitcoin आना ही चाहिए, ऐसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो फिलहाल के लिए वही लेवल्स रखेंगे, लेकिन थर्टी थाउजेंड के ऊपर अगर गया मार्केट तो ही आपको उसमें बुलिश आप थोड़ा बहुत हो सकते हो, बिकॉज देखो बार बार सेम लेवल से हम रिजेक्ट हो रहे हैं तो उस केस में गड़बड़ भी हो सकती है। हो सकता है फिर से हम टच करने जाए उस लेवल को और फिर रिजेक्ट अगर आ जाए तो बड़ा डंप हो सकता है, ठीक है। तो आ, कल अभी छब्बीस सॉरी सोलह तारीख को कल एफ ओ एम सी मीटिंग भी है रात साढ़े ग्यारह इंडियन टाइम में, रात साढ़े ग्यारह बजे एफ ओ एम सी भी है। ज़्यादा कुछ चेंज होगा नहीं मार्केट में। इनकेस अगर कुछ अलग से इसमें कुछ अपडेट दे दिया फेड ने तो थोड़ा बहुत मूवमेंट हो सकता है मार्केट में, ठीक है। तो कल रात सोलह अगस्त को रात साढ़े ग्यारह बजे आपको थोड़ा देखना पड़ेगा कि इवेंट में कुछ बदलाव तो नहीं हो रहा है या फिर crypto market थोड़ा बहुत वोलाटाइल हो सकता है उस केस में। तो कल अगर आप ट्रेड करोगे अल्ट कॉइन्स में तो थोड़ा संभल के करना, ठीक है? रात रात वाले पीरियड में, रात की जो साढ़े नौ की कैंडल है उसके बाद थोड़ा संभल के पोजीशंस अपनी हैंडल करो। <clears throat> अब वोलेटिलिटी आ भी सकती है, नहीं भी आ सकती है, लेकिन इवेंट है तो हमें उस पर उसको रिस्पेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है? तो मार्केट ऐसे ही चलता है और फेड के जो इवेंट्स है, यूएस गवर्नमेंट के जो इवेंट्स है, उस उन केस में थोड़ा मूवमेंट करता है मार्केट। फिलहाल अभी कुछ मूवमेंट नहीं दिखा था मार्केट में रिसेंटली, ठीक है? तो <clears throat> अभी हम आते हैं इथेरियम के पास। इथेरियम की अगर बात करेंगे तो उसके बाद मैं आपको अल्ट कॉइन्स का भी अपडेट दूंगा, ठीक है? तो सारे अल्ट कॉइन्स में आप कैसे ट्रेड कर सकते हो इस वीक में, वो प्लान भी मैं आपको दूंगा। तो पहले इथेरियम देख लेते हैं उसके। और एक चीज़, अगर आप स्कैल्पिंग और फ्यूचर्स ट्रेडिंग करते हो तो ये एक्सचेंज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जो एम ई एक्स सी नाम का एक्सचेंज है उसके ऊपर फायदा है कि जीरो मेकर फीस है फ्यूचर्स में भी, स्पॉट के ऊपर भी जीरो मेकर और टेकर फीस है। फ्यूचर्स में अगर आप ट्रेड करते हो तो जीरो मेकर फीस है, zero point zero one taker fees है, ओके। तो कंपेयर करेंगे बाइनेंस बाकी एक्सचेंजेस के साथ तो फ्यूचर्स में बहुत ही कम फी है। तो अगर आप फ्यूचर्स ट्रेडिंग करते हो या फिर स्कैल्पिंग करते हो, इंट्राडे करते हो, तो ये एक्सचेंज आपके लिए बहुत अच्छा है। लिंक दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन में, वो लिंक से अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको फाइव डॉलर्स वगैरह बोनस वो सारी चीज़ें मिल सकती है ट्रांसफर करने पे। और लिंक से ही जाना होगा तभी आपको ये सारे बेनिफिट्स मिल पाएंगे। और इनके पास बीच बीच में आप देखोगे तो डेमो ट्रेडिंग भी है, कॉपी ट्रेडिंग है, बहुत सारे ऑप्शन जो रेगुलर एक्सचेंजेस पे भी होते हैं। तो डेमो ट्रेडिंग भी इनका आप ट्राई कर सकते हो, फ्यूचर्स का डेमो ट्रेडिंग इसमें प्रैक्टिस आप कर सकते हो, ठीक है। तो साइन अप कर लेना, बहुत फायदा है। और लॉन्च पैड भी है इनका, लॉन्च पैड के ऊपर नए नए कॉइन्स आते रहते हैं, तो उसमें एयर ड्रॉप्स आपको मिल सकते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स इनके पास है, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से ज्वाइन कर लेना। काफ़ी फीस काफ़ी बच जाएगी आपकी, बहुत ही कम फीस है, आ, मैंने ट्रेड करके देखा है फ्यूचर्स में, ओके। उसके बाद हम अल्ट कॉइन्स की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। इथेरियम में भी अगर बात करेंगे तो देखो इथेरियम फिलहाल के लिए ज़्यादा कुछ BTC को ही फॉलो करता है बेसिकली। तो एक ऊपर की ट्रेंड लाइन उसने बना के रखी है, लास्ट टाइम जो हमने लेवल्स निकाली थी वही फॉलो करेंगे, ठीक है। इनकेस अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाती है तो बड़ा मूवमेंट आ सकता है, बड़ा डंप आ सकता है मार्केट में, ठीक है। तो सोलह पाँच सौ आपको लेवल जो है सपोर्ट लेवल वो देखना है। अगर वहां से भी नीचे गए तो ये नीचे वाला बॉटम है तेरह सौ के लेवल, मुझे लगता है ये अगर ट्रेंड लाइन ब्रेक हो जाए तो इथेरियम तेरह सौ लेवल्स के आसपास आ सकता है, ठीक है। तो, तो, तो संभल के करना पड़ेगा आपको। यहाँ पे वो एक चैनल में या फिर ट्रायंगल में ऐसे स्क्वीज होते जा रहा है, तो वोलेटिलिटी देखोगे तो बहुत कम है, हर एक कैंडल डोजी बन रही है इसमें, तो उसमें कुछ फायदा नहीं होता है ट्रेड करके। अगर आप बिगिनर्स कोर्स ऑलरेडी नहीं किया है आपने तो जाके कर सकते हो, बिगिनर्स कोर्स ऑलरेडी ट्रेडिंग का अवेलेबल है, राइट फ्रॉम स्क्रैच हमने सब उसमें किया है, है ना, तो वो आप कर ही सकते हो अगर आपको बेसिक से ट्रेडिंग सीखना है। और जिन्होंने किया है उनको पता ही है मैं क्या बोल रहा हूँ, है ना। तो ई एम एस की अगर बात करेंगे तो ई एम ए भी वहीं पे है, टू हंड्रेड ई एम ए एक ट्रेंड लाइन पे है, तो हो सकता है उसको रिस्पेक्ट करेगा मार्केट, इस बार नहीं भी कर सकता है। तो वो अगर ब्रेक हो जाए तो आपको संभल के रहना है, ठीक है। तो उसके बाद सोलह सौ पचास लेवल आपको देखना है और फिर नीचे के लेवल में नेक्स्ट वीक में आपको वैसे दूंगा ही। ओके, तो इथेरियम में कुछ खा, कुछ खास चेंज नहीं। अगर आपको बुलिश होना है इथेरियम में तो इथेरियम में बुलिश आप 1940 ये जो लेवल है उसके ऊपर अगर थोड़ा बहुत क्लोजिंग देता है तभी आप उसमें बुलिश हो सकते हो। ओके, तो फिलहाल इथेरियम भी मोमेंटम लूज कर चुका है। और एक चीज़ ऑब्जर्व करो आप कि इथेरियम भी 50 जो आरएसआई है, 50 आरएसआई के नीचे अभी थोड़ा ट्रेड कर रहा है, तो इसमें थोड़ी दिक्कत हो जाती है मार्केट को। जब मार्केट देखो जब बुलिश होता है ना प्रॉपरली तो 50 लेवल से ऊपर ही वो ट्रेड करता है, और जब थोड़ा बेरिशनेस आ जाए मार्केट में तो 50 लेवल के नीचे बहुत ज़्यादा उसमें मूवमेंट दिख रही है, तो बेरिशनेस है मार्केट में या फिर स्लो है मार्केट, ऐसे हम बोल सकते हैं। मोमेंटम चला गया मार्केट का, ऐसे हमें देखना पड़ता है। ओके, तो ओवरऑल यही पिक्चर है अभी का मार्केट का। और अगर ओवरऑल अल्ट कॉइन्स की बात करेंगे तो देखो अल्ट कॉइन्स में हमने लास्ट वीक में बहुत बड़ी मूवमेंट देखी थी। एलपीटी कॉइन था, फिर और तीन चार कॉइन्स थे, उसमें अच्छे मूवमेंट लिए। लेकिन क्या है फिर ये जो मूवमेंट है ना, ये टिपिकल थोड़ा बुल रन जैसा मूवमेंट किया इन्होंने, लेकिन दो तीन ही कॉइन्स में हुआ है, वो एक दिक्कत है। जब Bitcoin भी मूव नहीं कर रहा है और अल्ट कॉइन्स मूव कर रहे हैं तो समझ जाओ कि ये सिर्फ एक्सचेंजेस उसको प्ले कर रहे हैं ताकि उनको उनका फीस निकलते रहे। लोग उनको पता है लोग वोलेटिलिटी पसंद है लोगों को, तो जब भी वोलेटिलिटी आएगी मार्केट में लोग उसको ट्रेड करते हैं, तो इसलिए वो थोड़ा बहुत मूवमेंट मार्केट में रखते हैं। तो चार पांच कॉइन्स जो है आपके हमेशा मूव करते रहेंगे, बिकॉज वो एक्सचेंजेस उन्हें मूव करते रहते हैं, सब मिलके भी उसको कर सकते हैं, है ना। तो स्पेसिफिक कॉइन्स को टारगेट करके वो मूव किया जाता है ताकि लोग उसमें वोलेटिलिटी भी रहे, लोग नहीं तो फिर क्या होगा पूरा मार्केट डेड हो जाएगा तो लोग चले जाएंगे। वैसे भी Bitcoin की वोलेटिलिटी देखोगे तो Bitcoin एक दिन में पूरा सौ डॉलर की रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो बहुत ही कम वोलेटिलिटी है Bitcoin में, ऐसे हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो एल पी टी कॉइन है, बाकी कुछ कॉइन्स थे जो इस वीक में मूवमेंट कर रहे थे, तो अभी फिलहाल एच बार अच्छा मूवमेंट कर रहा है, तो एच बार भी ऊपर की तरफ थोड़ा मूवमेंट है, लेकिन अभी क्या है ना ऊपर की लेवल्स आ चुकी है। ओके, ये आप देखोगे तो ये टारगेट्स थे, यहाँ पे ऑलरेडी मार्केट रिजेक्ट होता है, वहाँ से शॉर्ट्स ओपन होते हैं, फिर नीचे सपोर्ट जोन है, वहाँ से लॉन्ग होते हैं बार बार सपोर्ट्स पे, तो वो ट्रेड वहाँ उसी जोन में लेना चाहिए। अभी थोड़ा ये रिस्की हो सकता है इनकेस अगर यहाँ पे ट्रेंड लाइन पे ऑलरेडी रिटेस्ट कर चुका है, एक्चुअली रिटेस्ट करके ऊपर जा रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली ये एक रेजिस्टेंस जोन है। ओके, यहाँ से लॉन्ग करने में कोई लॉजिक नहीं है, अगर यहाँ से थोड़ा करेक्शन करके आ जाता है तो फिर नेक्स्ट वाले जोन तक हम उसको टारगेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा ही कुछ कॉइन्स में आप बेसिक analysis करके भी लेवल्स निकाल सकते हो। बाकी रून वगैरह देखेंगे तो ऑलरेडी ये बहुत बढ़ चुके हैं, ठीक है। ऑलरेडी आप देखोगे तो एक पूरा वेव इसका बन चुका है और ये एक रेजिस्टेंस जोन है इसके लिए ना, रून के लिए फिर से, तो अभी भी वो रेजिस्टेंस जोन में आएगा तो रिजेक्शन बड़ा हो सकता है। तो यहाँ से लॉन्ग करने में कुछ लॉजिक नहीं है। अगर आपको लॉन्ग करना होता तो आप इस हाई के ऊपर लॉन्ग कर सकते थे, है ना। तो ऐसे वाले जोन्स देखो जहाँ पे एटलीस्ट स्कोप बचा होगा उसमें रेजिस्टेंस के लिए। तो पहले रिजेक्शन के बाद फिर से ऊपर गया और फिर हम यहाँ से लॉन्ग कर सकते हैं। अभी इसमें लॉन्ग करने में बहुत रिस्क है। तो एक ओवरऑल पिक्चर देखेंगे तो सारे कॉइन्स रेजिस्टेंस की तरफ अभी आ चुके हैं। बहुत सारे कॉइन्स लास्ट लास्ट वीक में पंप हुए थे, वो अभी कंसोलिडेट हो रहे हैं, एस टी एम एक्स वगैरह थे वो अभी नीचे की तरफ फिर से ट्रेड हो रहे हैं। बाकी देखने गए तो वैसे कुछ ज़्यादा टोकन्स नहीं, आप कमेंट में डाल दो चाहे तो जिस टोकन्स का आपको analysis देखना है। हम क्या करेंगे, हर हफ्ते में कुछ ना कुछ टोकन्स निकालते रहेंगे जिसमें हमें कुछ मूवमेंट वगैरह दिख सकता है, ठीक है। तो अभी के लिए एक थोड़े बहुत टोकन्स मुझे दिख रहे हैं जिसमें स्कोप बचा हुआ है। इनमें से देखने गए तो यूनी एक थोड़ा सा मूवमेंट कर रहा है। <clears throat> यूनी अभी थोड़ा करेक्शन करेगा उसके बाद उसमें मूवमेंट होगा ऊपर की तरफ। फिर उसमें ए जी आई एक्स है जिसमें हम ई एम एस वगैरह देख लो आप, उससे पता चल जाएगा। थोड़ा इनमें स्कोप अभी अगर मोमेंटम पकड़ता है तो ही, प्रीवियस नेक्स्ट हाई अगर ब्रेक करता है तो ही हम उसमें मोमेंटम देख सकते हैं। तो यूनी में थोड़ा मूवमेंट हुआ था, ट्वेंटी एम ए के ऊपर सस्टेन कर रहा है, थोड़ा करेक्शन करेगा टू हंड्रेड एम ए के आसपास, उसके बाद उसमें ऊपर की तरफ हम देख सकते हैं। ओके, यू एन एफ आई अभी मूव कर रहा है, यू एन एफ आई अभी सपोर्ट लेके मूव कर रहा है, तो अच्छा अच्छी बात है। यहाँ पे टू हंड्रेड एम ए के ऊपर है, तो अगर ये सस्टेन हो जाए तो फिर नेक्स्ट रेजिस्टेंस जोन तक वो जा सकता है। यहाँ पे फाइव पॉइंट टू के आसपास वो जा सकता है। यहाँ पे अभी के रेजिस्टेंस पे रुका, अगर ये ब्रेक होता है तो ही हम उसमें जंप कर सकते हैं। बाकी लेवर वगैरह है वो ऑलरेडी पंप हो चुके हैं। ओके, थोड़ा उसमें जस्ट अभी ये स्टार्ट हुआ है, मतलब एक हाई उसने ब्रेक किया और फिर से नीचे की तरफ आया था, तो ये एक रेजिस्टेंस जो है अभी इस रेजिस्टेंस पे रुका है। अगर यहाँ पे इसके ऊपर सस्टेन हो जाए तो आप उसमें जा सकते हो लॉन्ग, ठीक है। तो वहाँ से नेक्स्ट टारगेट भी थोड़ा बहुत ऊपर की तरफ हम रख सकते हैं। ठीक है, अभी एक ऑब्जर्व करो तो सारे ये फ्लैग पोल बना के बैठे, तो थोड़ा रिस्की है ना इस जोन में, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन है ना, तो रिस्की हो जाता है। ओके, तो थोड़ा वेट करो सपोर्ट्स के ऊपर, लेकिन BTC क्या करता है वो देखो पहले, उसके बाद ही आपको उसमें कुछ हो सकता है मूवमेंट। तो फिलहाल ये कुछ कॉइन्स है जो जिन पे मेरी नज़र है, तो लिंक भी है, लिंक को भी मैं देख रहा था, लेकिन लिंक अभी थोड़ा थोड़ा नीचे की तरफ ही आ रहा है। बार बार रिजेक्शन जिस कॉइन में होता है उस कॉइन में कुछ फायदा नहीं होता है जाकर, है ना, तो वो एक याद रखना। एफ एक्स एस एक थोड़ा बहुत अभी बुलिश है, एफ एक्स एस एक अच्छा मोमेंटम पकड़ रहा है, तो सपोर्ट के ऊपर सस्टेन हो जाए अभी यहाँ से आप उसमें देख सकते हो। तो एफ एक्स एक्स मुझे एक अभी अभी के लिए अच्छा कॉइन लगा, तो यहाँ पे टू हंड्रेड एम तक जा ही सकता है, सेवन पॉइंट एट वो भी काफ़ी थोड़ा बहुत अच्छा इंट्राडे के ऊपर बढ़ता गया, तो फिफ्टीन परसेंट तक वो ट्रेड है, तो काफ़ी अच्छा है। एफ एक्स एस है, उसके बाद BTC तो अभी मूव नहीं कर रहा है, ए जी एक्स वगैरह है, यूनी थोड़ा रेजिस्टेंस पे है, और बाकी मैं निकाल के रखूंगा, इस बार मैंने ज़्यादा कॉइन्स नहीं निकाले। नेक्स्ट अपडेट जब मैं आपको दूंगा उसमें ज़्यादा कॉइन्स निकाल के रखूंगा, ठीक है। तो वो एंड तक वीडियो देखना, हर वीडियो में जो अपने अपडेट है वीकली अपडेट उसमें हम ये इंक्लूड करेंगे इसके बाद अल्ट कॉइन्स को भी, ठीक है। तो चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में, टेक। और हाँ, अपना एडवांस कोर्स अभी स्टार्ट हो चुका है, तो एक एक करके वीडियोस उसमें आएंगे। एडवांस मतलब सॉरी मुझे बोलना है कि इंट्राडे का कोर्स अभी स्टार्ट हो चुका है, इंट्राडे एंड फ्यूचर्स कोर्स, तो उसमें वीडियोस अभी आते रहेंगे, वो फॉलो करो, उसमें आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा, ठीक है। तो संभल के करना, जब भी ट्रेडिंग करोगे पूरा सीख लो, उसके बाद फ्यूचर्स वगैरह में आप ट्रेड कर सकते हो आराम से। ओके, तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Take care, bye bye, see you.